हिंदी चुटकुले। इन मजेदार चुटकुलों को पढ़कर आप हो जाएंगे लोटपोट, पढ़िए धमाकेदार जोक्स। हिंदी चुटकुले। हंसने से सेहत अच्छी रहती है, मगर आप हंसते रहते हैं तो तनाव आपके आसपास भी नहीं भटकता है। एक आदमी दो महीने से हॉस्पिटल में था। जब उसे डिस्चार्ज किया जाने लगा तो उसने महसूस किया कि उसे नर्स से प्यार हो गया। उसने सोचा कि दिल की बात कह देनी चाहिए। उसने जैसे ही नर्स को देखा तो बोला I love you nurse, तुमने मेरा दिल चुरा लिया। नर्स: चल हट झूठे, हमने तो तेरी सिर्फ किडनी चुराई है। आदमी बेहोश, अब दोबारा हॉस्पिटल में भर्ती। पप्पू तुम चाय पीने के लिए किस हद तक जा सकते हो? पप्पू एक बार तू लड़की एक देखने चला गया था। गांव की एक खूबसूरत लड़की को होटल में उदास बैठा देख पप्पू बोला। पप्पू लड़की के सामने रखी कोल्डड्रिंक पीकर बोला। ऐसे उदास क्यों बैठे हो यार? लड़की बोली आज का दिन बहुत बुरा है। सुबह बॉयफ्रेंड से झगड़ा हो गया, रास्ते में कार खराब हो गई, ऑफिस पहुंची तो बॉस ने नौकरी से निकाल दिया। अब सुसाइड के लिए कोल्डड्रिंक में जहर मिलाया था तो वो भी तूने पी ली। पति क्या तुम्हें पता है कि गाने में इतनी ताकत होती है कि पानी भी गर्म हो जाता है। पत्नी हाँ हाँ जरूर, क्यों नहीं जानती। अब तुम यही सोच लो मगर तुम्हारा गाना सुन कर मेरा खून खौल सकता है तो फिर। पत्नी क्यों नहीं? सत्ता उदास बैठा था। सत्ता क्या हुआ उदास क्यों बैठा है? सत्ता क्या बताऊं यार, किसी ने कहा कि पेड़ से हमें शीतल छाया मिलती है। मैं यहां पेड़ के नीचे तीन दिन से बैठा हूं, लेकिन न तो शीतल आई और न छाया। पति आज खाना सासू मां ने बनाया है क्या? पत्नी वाह कैसे पहचाना? पति जब तुम बनाती थी तो काले बाल निकलते थे, आज सफेद बाल निकला है।